Hello everybody, आज जो टॉपिक हम कवर करने जा रहे हैं वो है right to private property. 44th Amendment Act 1978 के आने से पहले तक जो right to Property है वो एक फंडामेंटल राइट थी। इसके पश्चात जो right to Property है वो एक ह्यूमन राइट बन के रह गई और साथ ही साथ इसे जगह मिली आर्टिकल 300A ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट की तरह। आर्टिकल 300A कहता है कि किसी भी व्यक्ति को उसकी प्रॉपर्टी से डिप्राइव नहीं किया जा सकता है बिना लॉ की अथॉरिटी के। स्टेट के द्वारा किसी भी व्यक्ति को उसकी प्रॉपर्टी से नहीं निकाला जा सकता है बिना उस प्रोसीजर को फॉलो करे जो कि कानून के द्वारा बताया गया है। आर्टिकल 300A में कहीं पर भी कॉम्पनसेशन का जिक्र नहीं है, पर यहाँ पर एक ऑब्लिगेशन होता है कि कॉम्पनसेशन भी पे किया जाएगा। दूसरे शब्दों में हम ये भी कह सकते हैं कि अगर किसी व्यक्ति को ज़बरदस्ती उसकी प्रॉपर्टी से निकाल दिया जाता है बिना कानून को फॉलो किए तो ये ह्यूमन राइट का उल्लंघन होगा और साथ ही साथ उस कॉन्स्टिट्यूशनल राइट का भी उल्लंघन होगा जिसे आर्टिकल 300A में बताया गया है। Judgment of the Supreme Court. January 8 के दिन एक वर्डिक्ट दिया गया था बेंच के द्वारा, जिसमें जस्टिस अजय रस्तोगी और इंदु मल्होत्रा थे, जिसमें ये बताया गया था कि right to Property एक ह्यूमन राइट है। Supreme Court ने अपने जजमेंट में इस बात को ऑब्जर्व किया कि जो स्टेट है वो किसी की प्रॉपर्टी की पजेशन नहीं ले सकती है जब तक कि कानूनी प्रक्रिया को फॉलो नहीं किया जाए। स्टेट को अगर किसी व्यक्ति से उसकी प्राइवेट प्रॉपर्टी लेनी है तो यहाँ पर कानूनी प्रक्रिया को फॉलो करना ज़रूरी होता है। ये वर्डिक्ट तब आया था जब गवर्नमेंट ऑफ हिमाचल प्रदेश ने फोर्सिबली 4 एकर्स ऑफ प्राइवेट लैंड को अपने अंडर में लिया था रोड बनाने के लिए। ये जो इंसिडेंट है ये 1967 का है और जगह का नाम था हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट, जो कि हिमाचल प्रदेश में आती है। जस्टिस मल्होत्रा के द्वारा इस बात को हाईलाइट किया गया था कि किस तरह से हिमाचल प्रदेश की गवर्नमेंट फेल हुई कॉम्पनसेशन को पे करने के लिए 52 इयर्स तक, वो भी ऐसे अपेलेंट को जो कि एक विडो थी और साथ ही साथ इलिटरेट भी थी। जस्टिस मल्होत्रा ने अपनी सांत्वना भी दिखाई इस बात पर कि जो अपेलेंट है उसने कोई भी प्रोसीडिंग के लिए फाइल नहीं किया था जब जो स्टेट गवर्नमेंट है उसने कॉम्पनसेशन प्रदान नहीं किया। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि जो महिला थी वो एक रूरल बैकग्राउंड से थी और उसे ज्ञात नहीं था कि उसके पास में क्या-क्या अधिकार हैं।
काफ़ी सालों के बाद जो महिला है वो Supreme Court पहुंची। इनिशियली ये जो केस है ये हाई कोर्ट में फ़ाइल किया गया था, पर यहाँ पर हाई कोर्ट के द्वारा कहा गया कि एक सिविल सूट फाइल किया जाना चाहिए लोअर कोर्ट में, और उसके बाद उस महिला के द्वारा Supreme Court को अप्रोच किया गया। Supreme Court के द्वारा ये बात भी कही गई कि जो स्टेट है वो एक एनक्रोचर बन जाती है जब वो प्राइवेट प्रॉपर्टी को छीन लेती है, और वो भी कानूनी प्रक्रिया को फॉलो किए बिना। Supreme Court के द्वारा ऑर्डर किया गया कि सरकार अब एक करोड़ रुपीस पे करेगी उस 80 ईयर ओल्ड अपेलेंट को। Right to property, fundamental right and forty fourth amendment in 1978। Supreme Court ने इस बात को ऑब्जर्व किया कि जब ये इंसिडेंट हुआ था तो इंसिडेंट 1967 में हुआ था और तब जो right to Property है वो एक फंडामेंटल राइट थी अंडर आर्टिकल 31। आर्टिकल 31 क्लॉज 2 में ये बात साफ-साफ मेंशन्ड थी कि जब भी ऐसा किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, तब गवर्नमेंट को यहाँ पर उस व्यक्ति को कॉम्पनसेशन प्रदान करना होगा। और साथ ही साथ इस बात को भी बताया गया था कि गवर्नमेंट प्राइवेट प्रॉपर्टी तभी ले सकती है जब वो किसी पब्लिक पर्पस के लिए इस प्राइवेट प्रॉपर्टी को लेना चाहती हो। आर्टिकल 31 क्लॉज 1 में साफ-साफ बताया गया है कि गवर्नमेंट किसी व्यक्ति की प्राइवेट प्रॉपर्टी को एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के द्वारा नहीं ले सकती है, पर सिर्फ अथॉरिटी ऑफ लॉ के द्वारा ले सकती है। इस लॉ के कारण जो गवर्नमेंट है वो पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को नहीं आगे बढ़ा पा रही थी और साथ ही साथ एग्रेरियन रिफॉर्म्स भी नहीं ला पा रही थी। जब भी गवर्नमेंट इस प्रकार का कोई रिफॉर्म लाने की कोशिश करती, लोग कोर्ट पहुंच जाते थे। इस वजह से आवश्यकता पड़ी अमेंडमेंट की और 1978 में इस अमेंडमेंट को लाया गया। ये कॉन्स्टिट्यूशन का फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट था और यहाँ पर डिक्लेयर किया गया कि जो right to Property है वो एक फंडामेंटल राइट अब नहीं है। आर्टिकल 31 और आर्टिकल 19(1)(f को कम्प्लीटली रिमूव किया गया पार्ट 3 फंडामेंटल राइट्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन से फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के द्वारा। Supreme Court के द्वारा स्टेट गवर्नमेंट को ये बात रिमाइंड की गई कि जब भी किसी व्यक्ति की प्राइवेट प्रॉपर्टी को लिया जाएगा तो इसे अथॉरिटी ऑफ लॉ के द्वारा ही लिया जाएगा और जो कानून का सही प्रोसीजर है उसे फॉलो करते हुए ही लिया जाएगा
और उस तरह से किया जाएगा जैसा कि आर्टिकल 300A के प्रोविजंस बताते हैं। हम ये कहकर कंक्लूड कर सकते हैं कि जो right to प्राइवेट प्रॉपर्टी है वो एक ह्यूमन राइट है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, पर एक फंडामेंटल राइट नहीं है। पर साथ ही साथ स्टेट को भी ये ध्यान रखना चाहिए कि जब किसी व्यक्ति की प्राइवेट प्रॉपर्टी को लिया जाए तो उसे ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ को फॉलो करते हुए ही लिया जाए।